CSharp programming सीखने के लिए हमारे चैनल Learn Coding को सब्सक्राइब करें।
CSharp programming language में आज का हमारा टॉपिक है Control Flow Statement. तो हम आपको बताएंगे Control Flow Statement क्या होता है, इसका क्या यूज़ है, प्रोग्राम में कैसे इंप्लीमेंट करते हैं, इन सभी चीज़ों को हम सिंटैक्स प्रैक्टिकल के साथ आपको दिखाएंगे, फ्लो चार्ट भी हम दिखाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले कंट्रोल फ्लो का मतलब क्या होता है, जिसमें प्रोग्राम के कंट्रोल को एक जगह से दूसरे जगह भेजा जाता है या फिर कंडीशन के द्वारा रोका जाता है या फिर रिपीटेशन टास्क परफॉर्म कराया जाता है, उस तरह के स्टेटमेंट को बोलते हैं Control Flow Statement. तो सबसे पहला होता है conditional statement, ठीक है। Control Flow Statement का पहला पार्ट होता है conditional statement, जिसमें कंडीशन होता है प्रोग्राम में। तो कंडीशन हम इन चार पांच तरीक़ों से लगा सकते हैं अपने प्रोग्राम में। पहला इफ़, दूसरा if else use करके, नेस्टेड if के थ्रू भी कंडीशन लगा सकते हैं, else-if का यूज़ करके भी हम कंडीशन सेट कर सकते हैं। बस सभी का सिंटैक्स अलग-अलग है, कंडीशन सेट करने का तरीका अलग है, ठीक है। switch statement में भी हम क्या कर सकते हैं, अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग एक्सप्रेशन पास करके स्टेटमेंट को कंडीशन से रोक सकते हैं। उसके बाद सेकंड होता है हमारा Control Flow Statement में, जिसको हम बोलते हैं लूपिंग स्टेटमेंट। इसमें क्या होता है, रिपीटेशन टास्क को हम परफॉर्म करते हैं, एक ही काम को बार-बार अगर आपको करना है तब आप इन तीनों में से किसी को भी यूज़ कर सकते हैं। While, do while, for loop, ये तीनों लूप है, ठीक है। थर्ड हो गया हमारा जंपिंग स्टेटमेंट। अगर मान लीजिए आपको प्रोग्राम के कंट्रोल को ट्रांसफ़र करना है किसी पर्टिकुलर पॉइंट के बाद, तब आप ब्रेक, कंटिन्यू, रिटर्न इन तीनों में से किसी का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन तीनों का यूज़ करने का तरीका अलग है, अलग-अलग रिक्वायरमेंट में आप यूज़ करेंगे। तो चलिए आज हम कवर करेंगे क्या, conditional statement. शुरू करने से पहले conditional statement पहला टाइप इसका देखो, जिसको हम बोलते हैं ifstatement. If statement में एक सिंगल सा कंडीशन होगा और उस सिंगल से कंडीशन के लिए एक सिंगल सा स्टेटमेंट होगा। सिंटैक्स आप देखो कैसे लिखेंगे, आपको लिखना है इफ़, उसके बाद यहाँ पे आपका कंडीशन, अगर ये कंडीशन ट्रू होता है तब जाके ये वाला स्टेटमेंट एग्जीक्यूट करेगा, अगर ये कंडीशन फॉल्स होता है तो ये स्टेटमेंट एग्जीक्यूट नहीं करेगा, ये पूरा इफ़ के अंदर जो भी आप कोड लिखेंगे वो नहीं चलेगा। तो इसको फ्लो चार्ट में फिगर के थ्रू कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, यहाँ पे देखिए स्टार्ट, स्टार्ट के बाद आपका कंडीशन होगा, कंडीशन अगर ट्रू हुआ तो इफ़ ब्लॉक का कोड एग्जीक्यूट करेगा ये वाला कोड, अगर ये कंडीशन फॉल्स हुआ तो सीधा प्रोग्राम एंड हो जाएगा। तो चलिए हम करेंगे क्या, ifstatement का एक सिंपल सा प्रोग्राम बना के दिखाते हैं जिसमें कंडीशन भी होगा और आपको प्रैक्टिकल के जरिए मैं समझा भी दूंगा। सबसे पहले यहाँ पे मेरे पास कंडीशन क्या है कि मुझे अपना नेम, एड्रेस और कॉन्टैक्ट नंबर प्रिंट करना है, लेकिन मुझे कंडीशन दिया गया है कि मेरा जो एड्रेस है वो तभी दिखना चाहिए जब कंडीशन ट्रू हो, नहीं तो एड्रेस नहीं प्रिंट होना चाहिए, ठीक है। तो इस काम को कैसे करेंगे, सबसे पहले तो कंसोल डॉट राइट लाइन यूज़ करेंगे क्योंकि हमें न्यू लाइन में आउटपुट चाहिए। सबसे पहले मेरा नेम प्रिंट होना चाहिए, तो यहाँ पे नेम प्रिंट हो गया, ठीक है। उसके बाद एड्रेस मेरा तब प्रिंट होना चाहिए जब कंडीशन ट्रू हो, यानी कंडीशन के अकॉर्डिंग एड्रेस आना चाहिए, नहीं तो एड्रेस प्रिंट ना हो। तो उसके लिए इफ़ का जो मैंने सिंटैक्स लिखा था ना, वो सिंटैक्स ये रहा। उसके बाद मेरा क्या कॉन्टैक्ट नंबर प्रिंट होना चाहिए, तो कॉन्टैक्ट नंबर के लिए कोई कंडीशन नहीं है, ठीक है। राइट लाइन और यहाँ पे कॉन्टैक्ट नंबर, ये मेरा नंबर नहीं है, ठीक है, ट्राई मत करना, कुछ भी रैंडम में लिख दे रहा हूँ डबल कोट्स में। उसके बाद अब यहाँ पे एड्रेस की बात आती है। एड्रेस में कंडीशन लगाएंगे, तो कंडीशन के लिए अपने को चाहिए होगा क्या, एक वेरिएबल। तो यहाँ पे हम वैल्यू नाम का एक वेरिएबल ले लेते हैं, इसकी वैल्यू दे देते हैं हम, नहीं यहाँ पे पिन, पिन नाम का वेरिएबल है, इसका वैल्यू दे देते हैं, ये हमारा मान लो पिन है, ठीक है। अगर ये हमारा पिन का वैल्यू इक्वल इक्वल किसके साथ होगा, फाइव सिक्स डबल थ्री होता है, तभी जाके मेरा एड्रेस प्रिंट होना चाहिए, नहीं तो नहीं प्रिंट होना चाहिए। तो यहाँ पे राइट लाइन और एड्रेस, एड्रेस बिल्कुल सही है, ठीक है। ओल्ड, एक सेकेंड, ओल्ड पुरुलिया रोड जमशेदपुर, ये मेरा एड्रेस है। कोड रेडी है। चलो अब इसको क्या करते हैं, सेव करते हैं और रन करके रिजल्ट देखते हैं आता है कि नहीं। अभी तीनों चीज़ें प्रिंट हो जानी चाहिए क्योंकि अपनी कंडीशन क्या है, ट्रू है। तो यहाँ पे नेम प्रिंट होना चाहिए Akhilesh, मेरा एड्रेस भी प्रिंट होना चाहिए और मेरा कॉन्टैक्ट नंबर भी। यहाँ पे देखो ये तीनों प्रिंट हो चुका है। लेकिन अब मैं नहीं चाहता कि मेरा एड्रेस प्रिंट हो, यानी अगर मान लो मैं कंडीशन दे देता हूँ, यहाँ पे ये कंडीशन मैंने दे दिया, तो अभी ये कंडीशन क्या है, फॉल्स है, क्योंकि मेरा पिन कोड क्या है फाइव सिक्स डबल थ्री और मैंने यहाँ पे क्या मेंशन कर रखा है फाइव ट्रिपल थ्री। तो क्या ये दोनों बराबर है? नहीं। तो अब ये बराबर नहीं है, मतलब कंडीशन फॉल्स है। इसका मतलब ये वाला पार्ट अभी प्रिंट नहीं होना चाहिए जो इफ़ के अंदर लिखा हुआ है, ठीक है, ये वाला पार्ट का बात कर रहा हूँ मैं। तो करते हैं इसको सेव और रन। तो यहाँ पे फिर से प्रोग्राम रन हो रहा। अभी देखो दो चीज़ ही प्रिंट हुआ है। तो इस तरह से अगर आपको कोई भी कंडीशन दे दे प्रोग्राम में कि ऐसा नहीं होना चाहिए या फिर ऐसा होना चाहिए, तो आपको करना क्या है, उस केस में conditional statement यूज़ करना है। अगर एक सिंगल कंडीशन सिंगल स्टेटमेंट रहेगा तो इफ़ यूज़ करोगे, अगर एक सिंगल कंडीशन पे दो स्टेटमेंट एग्जीक्यूट करना है तब if else use करना है। तो चलो अब हम क्या देखते हैं, if else statement देखते हैं।
अब हम बात करेंगे if else statement के बारे में। ये conditional statement का टाइप नंबर टू है। इसका सिंटैक्स देखो लिखने का तरीका क्या है, इफ़ यहाँ पे कंडीशन, अगर ये कंडीशन ट्रू हुआ तो यहाँ पे ट्रू वाला स्टेटमेंट एग्जीक्यूट करेगा जो कोड यहाँ पे लिखेंगे, ठीक है। कंडीशन ट्रू होने पे ट्रू वाला कोड चलेगा। अगर ये कंडीशन मान लो फॉल्स हो गया तब क्या होगा, सीधा हम यहाँ पे एल्स में आएंगे और ये एल्स में जो भी फॉल्स वाला कोड होगा, कंडीशन फॉल्स होने वाला कोड, वो एग्जीक्यूट करेगा यहाँ पे, ठीक है। तो इसी को फिगर के थ्रू यहाँ पे फ्लो चार्ट में लिखे हैं हम।
Start condition, condition true, if block का कोड चलेगा, प्रोग्राम एंड। अगर कंडीशन फॉल्स हुआ तो एल्स ब्लॉक का ये वाला कोड एग्जीक्यूट करेगा, नहीं तो प्रोग्राम एंड। तो चलिए इसका भी सिंपल सा एक एग्जांपल प्रोग्राम बना के हम आपको दिखाते हैं ताकि आपका डाउट क्लियर हो जाए। ये हमारा प्रीवियस प्रोग्राम है, तो क्या करते हैं इसको हटा देते हैं, इसका कोई काम नहीं है। सबसे पहले if else का जो सिंटैक्स था ना वो लिख देता हूँ मैं, ताकि दिक्कत ना हो प्रोग्राम को आगे इम्प्लीमेंट करने में, ठीक है। अभी आपको बेसिक आइडिया हो गया है if else का प्रोग्राम में कैसा लॉजिक लगेगा। तो यहाँ पे हम प्रोग्राम बना रहे हैं, अगर किसी का एज 18 या 18 प्लस होगा तो वो वोटिंग के लिए एलिजिबल है। तो यहाँ पे क्या करते हैं, एक एज नाम का वेरिएबल ले लेते हैं। हम वैल्यू अभी ही इसमें असाइन कर दे रहे हैं, आप चाहें तो रन टाइम में वैल्यू इनपुट ले सकते हैं, ठीक है, अपने आउटपुट स्क्रीन में। वो काम आप कैसे करेंगे मैंने लास्ट वीडियो लेक्चर में आपको बता दिया है। ऊपर आई बटन में या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको वो लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ पे देख पाएंगे कि रन टाइम में यूज़र से इनपुट कैसे लेते हैं। फिलहाल यहाँ पे कंडीशन डालेंगे कि अगर पर्सन का age greater than equals to 18 होता है तो यहाँ पे इफ़ के अंदर एक स्टेटमेंट हम शो करेंगे कंसोल डॉट, यहाँ पे राइट यूज़ करेंगे, एक सिंगल लाइन में आउटपुट चाहिए, ठीक है। तो मैसेज क्या दे देते हैं, एलिजिबल फॉर वोट, ठीक है। यही स्पेलिंग पे मत जाओ, कुछ भी टाइप हो जा रहा है यहाँ पे, एलिजिबल फॉर वोट, ठीक है। अगर मान लो ये जो पर्सन का एज है ये 18 से कम होता है तब क्या होगा, तब इस स्टेटमेंट को हम कॉपी करेंगे और एल्स में यहाँ पे क्या कर देंगे, पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद यहाँ पे आगे में सिर्फ क्या लिखेंगे, नॉट एलिजिबल फॉर वोट, ठीक है। तो प्रोग्राम अपना रेडी है, सेव कर दिया मैंने इसको, कंट्रोल अल्ट एन दबाया, प्रोग्राम रन हो गया। तो यहाँ पे आउटपुट आना चाहिए एलिजिबल फॉर वोट। तो यहाँ पे देखो आउटपुट आ चुका है एलिजिबल फॉर वोट। ऐसा इसलिए क्योंकि पर्सन का एज हमने दिया है 34। तो यहाँ पे कंडीशन चेक किया जाएगा, कमेंट सेक्शन में समझा दे रहा हूँ। 34 ग्रेटर देन इक्वल 18 है क्या, condition true, eligible for vote. If का ये वाला कोड एग्जीक्यूट हो गया, लाइन नंबर 9। अगर मान लो एज हम दे देते हैं 4, ठीक है, अब करते हैं प्रोग्राम को रन, तो अभी आएगा नॉट एलिजिबल फॉर वोट। यहाँ पे देखो आउटपुट आ चुका है नॉट एलिजिबल फॉर वोट। तो ये इसलिए आया क्योंकि अभी भी कंडीशन देखो क्या 4 ग्रेटर देन इक्वल 18 है, ये कंडीशन फॉल्स हो गया। जैसे ही फॉल्स हुआ ये एल्स में आ गए हम और ये वाला कोड एग्जीक्यूट हो गया। तो यहाँ पे देखो एक सिंगल कंडीशन पे if else में क्या हो रहा, दो दो स्टेटमेंट एग्जीक्यूट कर रहा। कंडीशन ट्रू होगा तो ये वाला एग्जीक्यूट करेगा, कंडीशन फॉल्स होगा तो ये वाला एग्जीक्यूट करेगा। अब चलो हम अपने Type number third control statement की तरफ बढ़ते हैं। टाइप नंबर थर्ड है conditional statement का else if ladder statement. इसका लिखने का तरीका क्या है, सिंटैक्स। इसमें ना मल्टीपल कंडीशन होता है। सबसे पहला इफ का कंडीशन, अगर ये कंडीशन ट्रू हुआ तब ये वाला कोड एग्जीक्यूट करेगा और यहीं पे ख़त्म। अगर ये कंडीशन फॉल्स हुआ तब यहाँ पे आएगा else if का ब्लॉक बना हुआ है, ये वाला कंडीशन दिखेगा कंडीशन नंबर टू। अगर ये ट्रू हुआ तो ये वाला कोड एग्जीक्यूट होगा जो इसके ब्लॉक में लिखा हुआ है। अगर ये कंडीशन भी फॉल्स हो गया, ऊपर वाला भी फॉल्स हो गया, तब क्या होगा, इस एल्स में आएगा लास्ट में ये वाला तो एग्जीक्यूट करेगा ही अगर सभी कंडीशन फॉल्स हो जाते हैं तब। तो इसी चीज़ को फिगर के थ्रू यहाँ पे देखो मैंने क्या लिखा है, फ्लो चार्ट बनाया है। स्टार्ट कंडीशन वन, अगर ट्रू होता है तो स्टेटमेंट वन ये वाला चलेगा, कंडीशन फॉल्स कंडीशन टू में आएगा, ये सही होता है तो स्टेटमेंट टू ये वाला चलेगा, फॉल्स होता है तो कंडीशन थ्री में आ जाएगा, एल्स में स्टेटमेंट थ्री चलेगा, ये वाला स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होगा, उसके बाद प्रोग्राम क्या होगा, एंड हो जाएगा। लेकिन कोई एक स्टेटमेंट ही एग्जीक्यूट करेगा, ठीक है, क्योंकि कंडीशन के ऊपर डिपेंड है पूरी तरह से। तो चलिए इसका भी सिंपल सा रियल लाइफ प्रैक्टिकल प्रोग्राम बना के दिखाता हूँ। सबसे पहले हम प्रोग्राम में करेंगे क्या, if else का, if else ladder का जो सिंटैक्स है वो सिंटैक्स लिखेंगे। सिंटैक्स आपके सामने होना चाहिए, कोड लिखने से पहले सिंटैक्स सामने होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे else if का ब्लॉक बनेगा, आप कितना भी आप बीच में चाहे ना ये else if का ब्लॉक ना 100, 200, 300 जितना आपको बनाना है आप बना लो, ठीक है। और लास्ट में आप एक एल्स ब्लॉक बना लो, ठीक है। तो हम एक ही else if बना रहे हैं, क्यों लंबा करेंगे कोड को। तो यहाँ पे अपना ये प्रोग्राम क्या होगा कि कोई भी स्टूडेंट का मार्क्स के ऊपर बना रहे हैं, ठीक है। तो मार्क्स का वैल्यू अभी ही मैं सेट कर दे रहा हूँ, ठीक है। आप रन टाइम में हर एक प्रोग्राम में जितना भी प्रोग्राम आपको बता रहा हूँ सबका वैल्यू आप रन टाइम में आउटपुट स्क्रीन में इनपुट में लेंगे, ठीक है। यहाँ पे मैं ऐसा इसलिए नहीं कर रहा हूँ क्योंकि ज़्यादा टाइम जाएगा, मैंने लास्ट वीडियो लेक्चर में वो चीज़ आपको बता भी दिया है। तो अगर मार्क्स मान लो, मार्क्स का वैल्यू क्या होता है, मार्क्स का वैल्यू हो जाता है ग्रेटर देन इक्वल टू 80 से लेके लॉजिकल एंड, उसके बाद वही सेम मार्क्स का वैल्यू लेस देन क्या होता है, लेस देन इक्वल 100 होता है, तब क्या होगा, तब वो बंदा टॉप करेगा। कंसोल डॉट राइट, और यहाँ पे लिख देंगे हम काफ़ी तेज बंदा है वो टॉपर, ठीक है। उसके बाद कंडीशन अभी यहाँ पे बदलेगा, अगर मान लो वही मार्क्स का वैल्यू ग्रेटर देन इक्वल 60 है, ठीक है, लॉजिकल एंड ऑपरेटर सेम वही मार्क्स का वैल्यू लेस देन 80 है, तब क्या होगा, तब वो बंदा अपना फर्स्ट डिवीजन पास कर रहा।
यहाँ पे क्या कर सकते हैं, अंदर में लिखना है यहाँ पे, ठीक है, कंसोल डॉट राइट, और यहाँ पे हम लिख सकते हैं फर्स्ट, कि बंदे ने मेहनत किया है वो भी फर्स्ट आया। उसके बाद इसके अलावा और भी ब्लॉक बना सकते हैं, ठीक है, मैं बना ही देता हूँ आपको दिखाने के लिए। कॉपी किया मैंने, पेस्ट कर दिया, कंडीशन चेंज कर देते हैं। कंडीशन क्या होगा यहाँ पे, अगर मान लो कंडीशन मार्क्स 33 से लेके क्या होगा, लेस देन 60 होगा, तब समझो कि वो पास हो गया। आप चाहे तो सेकेंड डिवीज़न, थर्ड डिवीज़न, आप ये सब भी बना सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे एक फाइनल कंडीशन क्या होगा, बंदा फेल कर गया, यहाँ पे लिख देंगे फेल्ड, ठीक है। प्रोग्राम अपना रेडी है। तो अभी इसका आउटपुट क्या आएगा आप बता सकते हैं, क्योंकि आपको वैल्यू पता है क्या है मार्क्स का, ठीक है। रन टाइम में आप इनपुट लेंगे, ये आपका होमवर्क है जब आप प्रोग्राम बनाएंगे तब। तो यहाँ पे प्रोग्राम सक्सेसफुली रन हो चुका है। अभी यहाँ पे आउटपुट देखने को मिलेगा आपको टॉपर। तो यहाँ पे देखो टॉपर प्रिंट हो चुका है। अगर मार्क्स का वैल्यू मान लो हम इनपुट कर देते हैं थर्टी टू, थर्टी टू इनपुट कर रहे हैं, इसका मतलब क्या बंदा फेल हो जाना चाहिए, क्योंकि 33 हमारा पास मार्क्स है। तो यहाँ पे देखो फेल्ड, तो ये आउटपुट क्यों आ रहा फेल्ड, हम आपको समझा देते हैं। मार्क्स का वैल्यू क्या है 32, क्या 32 80 से बड़ा है, कंडीशन फॉल्स। क्या वही 32 100 से छोटा है, ये ट्रू है, लेकिन बीच में लॉजिकल एंड बोलता है कि दोनों कंडीशन ट्रू होना चाहिए, इसीलिए ये पूरा क्या हो गया, फॉल्स हो गया। फिर यहाँ पे भी फॉल्स हो गया, यहाँ पे भी नहीं आया, यहाँ पे भी नहीं आया, और लास्ट में 32 जो मार्क्स था वो एल्स ब्लॉक ने बोला कि फेल्ड है बंदा, ये एग्जीक्यूट करेगा ही अगर ऊपर का कोई भी कंडीशन ट्रू नहीं होता है तब ये अपना लास्ट में ये एल्स एग्जीक्यूट करता है। तो ये एग्जीक्यूट हुआ, बंदा फेल्ड हो गया। टाइप नंबर फोर है nested ifstatement, हमारा conditional statement का टाइप नंबर फोर। इसमें क्या होता है, एक ifstatement के अंदर अगर दूसरा ifstatement है तो उसी को बोलते हैं nested ifstatement. तो यहाँ पे देखो इफ, अगर ये कंडीशन वन सही होता है तब ये अंदर वाले इफ में आएगा क्योंकि ये पहले वाले के अंदर है। अगर ये कंडीशन भी ट्रू होता है तब ये वाला कोड एग्जीक्यूट कर जाएगा। अगर ये कंडीशन फॉल्स हो गया और ये वाला कंडीशन ट्रू है तब यहाँ पे आएगा, इस एल्स में यहाँ पे जो कोड लिखा होगा ना वो वाला कोड एग्जीक्यूट करेगा, ये वाला, ठीक है। और मान लो ये ऊपर वाला कंडीशन फॉल्स हो गया, ठीक है, फिर क्या होगा, सीधा हम यहाँ पे एल्स में आएंगे और एल्स के अंदर भी सेम if else लिखा हुआ है। अगर ये कंडीशन सही रहेगा तो यहाँ का कोड चलेगा जो इफ, इफ की बॉडी में लिखेंगे। अगर ये कंडीशन फॉल्स हो गया तो यहाँ पे एल्स का बॉडी में जो कोड लिखेंगे वो चलेगा। तो आपका होमवर्क क्या है, इसका प्रोग्राम आप खुद से बनाएंगे। आपका प्रोग्राम क्या रहेगा, मान लीजिए आप तीन नंबर इनपुट करेंगे टेन, ट्वेंटी और थर्टी, इन तीनों में सबसे ग्रेटर नंबर क्या है वही प्रिंट होना चाहिए। आपको इसी सिंटैक्स को यूज़ करते हुए इस प्रोग्राम को डिज़ाइन करना है जिसमें थ्री नंबर्स में ग्रेटर नंबर आपको फाइंड करके बताना है और जो भी ग्रेटर है वो प्रिंट हो जाना चाहिए, ठीक है। अभी चलो हम अपने अगले कंडीशनल स्टेटमेंट की तरफ जंप करते हैं। अब हम बात करते हैं switch statement के बारे में, ये क्या होता है। इसको ना डिसीजन मेकिंग स्टेटमेंट भी बोला जाता है। इस ऐसा इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसमें ना बहुत सारे केसेस होते हैं और उन पर्टिकुलर केसेस में हमें अगर डिसीजन लेके किसी एक केस को सिलेक्ट करना होता है तब हम यूज़ करते हैं switch statement, यानी मल्टीपल चॉइस का ऑप्शन होता है इसमें। तो इसका सिंटैक्स देखो, आपको लिखना है स्विच, जो कि एक कीवर्ड है, यहाँ पे एक्सप्रेशन होगा। अगर ये एक्सप्रेशन इस केस वन के साथ मैच करेगा तो ये वाला केस वन का कोड एग्जीक्यूट करेगा स्टेटमेंट। ब्रेक लिखे हैं मतलब यहीं से प्रोग्राम बाहर, स्विच की बॉडी से हम बाहर हो जाएंगे। अगर मान लो ये एक्सप्रेशन इस टू के साथ मैच करता है, केस टू के साथ, तो ये वाला कोड चलेगा, उसके बाद ब्रेक से हम यहाँ पे बाहर। अगर मान लो ये जो एक्सप्रेशन है ना केस वन से मैच किया ना टू से किया, किसी से मैच नहीं कर रहा, तब ये डिफ़ॉल्ट वाला अपने आप एग्जीक्यूट होगा, ये कोड एग्जीक्यूट होगा। उसके बाद क्या होगा, हम बॉडी से बाहर चले जाएंगे, स्विच की बॉडी से। तो चलिए इसका फ्लो चार्ट देख लेते हैं। यहाँ पे सिंपल स्टार्ट, उसके बाद कंडीशन। यहाँ पे आप कंडीशन की जगह पे एक्सप्रेशन बोलेंगे तो ज़्यादा सही रहेगा, ठीक है, क्योंकि स्विच डिसीजन मेकिंग स्टेटमेंट होता है। तो यहाँ पे अगर ये जो एक्सप्रेशन होगा अगर वन के साथ मैच करेगा तो केस वन का स्टेटमेंट चलेगा ये वाला। अगर ये जो भी कंडीशन या, या एक्सप्रेशन है टू के साथ मैच करेगा तो ये केस टू का स्टेटमेंट चलेगा ये वाला। किसी के साथ मैच नहीं करेगा ये कंडीशन, तब ये वाला एग्जीक्यूट करेगा अपने आप और प्रोग्राम वहीं पे एंड हो जाएगा। तो चलिए इसका भी एक रियल लाइफ प्रैक्टिकल प्रोग्राम मैं आपको बना के दिखाता हूँ। अब हम बनाएंगे switch statement का कोड। तो सबसे पहले ये सिंटैक्स रिमूव करते हैं और यहाँ पे स्विच का सिंटैक्स लिख देते हैं, ठीक है, स्विच, उसके बाद ये रहा स्विच का बॉडी। यहाँ पे केसेस होंगे, case one, case one colon statement होगा, उसके बाद ब्रेक लगेगा, ठीक है। तो बहुत सारे यहाँ पे केस होंगे इस तरीके से, और लास्ट में अपना एक डिफ़ॉल्ट भी होगा, ठीक है। ये सिंटैक्स मैंने लिख दिया। इसमें हम क्या करते हैं ना, रन टाइम में वैल्यू इनपुट लेके आपको दिखाते हैं, ताकि आप उन तीनों चारों एग्जाम्पल जो इससे पहले हमने देखे उसमें रन टाइम में वैल्यू इनपुट कैसे लेते हैं यहाँ पे भी देख लो, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, एक चॉइस नाम का वेरिएबल सी एच लेते हैं और यूज़र को बोलते हैं कि भाई तुम कोई चॉइस पास करो, राइट। यहाँ पे मैसेज पास कर देते हैं एंटर योर चॉइस, ठीक है। यूज़र क्या करेगा, कोई भी वैल्यू यहाँ पे इनपुट करेगा। तो कैसे इनपुट करेगा, बड़ा ही सिंपल कॉन्सेप्ट है CSharp में रन टाइम में वैल्यू इनपुट लेने के लिए आपको लिखना है कंसोल डॉट रीड लाइन, ठीक है। इतना लिखने के बाद आपको करना क्या है, आपको ये स्ट्रिंग वैल्यू यहाँ पे इनपुट होगी, ठीक है। अगर मान लो इसको मैं सी एच में स्टोर कर देता हूँ तो ये स्ट्रिंग वैल्यू आ रहा, लेकिन हमें क्या चाहिए, हमें सी एच में एक इंटीजर वैल्यू चाहिए। तो हमें करना क्या पड़ेगा, हमें कन्वर्ट करना पड़ेगा स्ट्रिंग को। तो हम लिखेंगे यहाँ पे कन्वर्ट, कन्वर्ट डॉट, इसके पास एक मेथड होता है टू इंट थर्टी टू, ठीक है। सिक्सटीन वाला भी आप यूज़ कर सकते हो, वो सिक्सटीन बिट वैल्यू इनपुट लेगा स्ट्रिंग का। और इस मेथड के अंदर आप क्या करो, इस वाले चीज़ को प्लेस कर दो, ये वाला जो चीज़ है, है ना, बड़ा सिंपल काम। उसके बाद यहाँ पे सेमी कोलन पुट कर दो एंड में। सेमी कोलन आपने पुट किया, इसका मतलब आपका ये लाइन कंप्लीट, ये स्टेटमेंट कंप्लीट हो गया। हमने चॉइस इनपुट ले लिया है यूज़र से। अब हम करेंगे क्या, यहाँ पे स्विच में हम लिखेंगे सी एच, बस इतना ही लिखना है। अगर सी एच के वैल्यू हम मान लो वन दबाते हैं, तब यहाँ पे स्टेटमेंट हम लिखेंगे कंसोल, ठीक है, कंसोल डॉट राइट। अगर वन होगा तो मेरा नाम प्रिंट होगा, ठीक है, अगर वैल्यू वन होगा तो मेरा नेम प्रिंट होगा। अगर मान लो उसके बाद फिर क्या होगा, ब्रेक हो जाना चाहिए, मतलब सिर्फ मेरा नाम प्रिंट होना चाहिए, फिर ब्रेक। अगर मान लो वैल्यू टू होता है तब क्या होना चाहिए, तब किसी और का नाम प्रिंट होना चाहिए। तो यहाँ पे वैल्यू अगर टू होगा तो Ankush प्रिंट होगा। उसके बाद फिर क्या होगा, ब्रेक, हमें बॉडी से बाहर जाना है। इसी तरह आप बहुत सारा केसेस बना सकते हैं, लेकिन अगर वन टू के अलावा आप कुछ और वैल्यू डाल रहे हैं जो कि नहीं है यहाँ पे, तब क्या प्रिंट होना चाहिए, तब प्रिंट हो जाना चाहिए यहाँ पे invalid choice, invalid user input, कुछ भी आप लिख दो जो आपको अच्छा लग रहा, ठीक है। यहाँ पे ये कोड रेडी है। एंड में आप यहाँ पे ब्रेक लिखेंगे तो भी चलेगा, नहीं लिखेंगे तो भी चलेगा, वो बाहर ही जाएगा क्योंकि ये बिल्कुल लास्ट वाला स्टेटमेंट है। प्रोग्राम को करते हैं सेव, करते हैं इसको क्या हम रन। तो सबसे पहले हमें बोलेगा ये यहाँ पे can not fall out switch from final case label. अच्छा, बैटरी लो भी हो चुका है, देखते हैं। सबसे पहले तो सिस्टम को चार्ज में इंसर्ट करते हैं। हाँ, यहाँ पे एरर इसलिए बोल रहा कि ये जो फाइनल केस है स्विच का डिफ़ॉल्ट, इसमें लास्ट में ब्रेक नहीं है, तो बोल रहा है कि स्विच से बाहर नहीं जा पा रहा कंट्रोल फ्लो, ठीक है, प्रोग्राम का जो कंट्रोल फ्लो है वो बाहर नहीं जा पा रहा, मतलब यहाँ पे भी ब्रेक हमें लिखना पड़ेगा, ठीक है। अब इसको करते हैं सेव और फिर से री एग्जीक्यूट। तो यहाँ पे बोलेगा अब एंटर your choice. तो अगर हम मान लो टू इंसर्ट करते हैं, इसका मतलब हम चाहते हैं कि ये Ankush प्रिंट होना चाहिए, तो यहाँ पे देखो Ankush प्रिंट हो चुका है, ठीक है। अब अगर फिर से करें इसको रन, फिर से बोलेगा your choice. अगर मान लो अब मुझे मेरा नेम प्रिंट करना, मैंने वन प्रेस करा, देखो यहाँ पे मेरा नेम प्रिंट हुआ। तो आपके पास मल्टीपल चॉइस है, जितना केस आप बनाएंगे उतना चॉइस रहेगा, और जो आप वैल्यू देंगे वही आउटपुट आएगा, ठीक है। अभी मान लो कुछ हम ऐसा यहाँ पे चॉइस दे देते हैं जो अवेलेबल ही नहीं है। थर्टी फोर मैंने दे दिया, क्या थर्टी फोर नंबर केस है यहाँ पे? नहीं है।
तो इसका आउटपुट क्या आएगा, इनवैलिड यूज़र इनपुट, मतलब ये डिफ़ॉल्ट वाला तभी एग्जीक्यूट करेगा जब हम वन और टू के अलावा कुछ और वैल्यू पास करेंगे स्विच के इस सी एच एक्सप्रेशन से। तो ये सिंपल सा हमारा Control Flow Statement का टाइप वन conditional statement था, ठीक है, जिसमें कंडीशन और डिसीजन के साथ काम कैसे करते हैं switch statement में, वो मैंने आपको बताया। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।